छतरपुर शहर के सर्किट हाउस में भारत जोड़ो यात्रा बुंदेलखंड का दर्द पत्रकार वार्ता की गई। पत्रकार वार्ता में मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अरुणोदय परमार मौजूद रहे। उन्होंने कहा कि मेरा संकल्प है कि भारत जोड़ो यात्रा के साथ पूरा चलूंगा और राहुल गांधी को बुंदेलखंड के दर्द से अवगत कराऊंगा। बुंदेलखंड में किसानों के साथ हो रहे अन्याय और अत्याचार को लेकर जो है कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाऊंगा। वहीं दूसरी ओर युवा कांग्रेस जिला अध्यक्ष लोकेंद्र सिंह ने कहा कि किसानों की बेरोजगारी, युवाओं की समस्या और इन सभी चीजों को उठाने के लिए हर गांव, हर गली, हर कॉलोनी में वो जाएंगे और अभी नहीं तो कभी नहीं के नारे के साथ जो है न्याय दिलाने का वो अपना भरपूर प्रयास करेंगे।
जय श्री राम। मुझसे अगर कोई पूछे भारत जोड़ो यात्रा जो इस देश में नफरत के माहौल के खिलाफ और इस देश के जो मुद्दे हैं, महंगाई, बेरोजगारी, इन मुद्दों के खिलाफ निकाली जा रही है, मैं उस यात्रा का पहले दिन से हिस्सा हूँ। प्रतिदिन 25 किलोमीटर चल रहा हूँ और चलते चलते जब मैं इंदौर के करीब पहुँचा 1800 किलोमीटर पैदल चलने के बाद, तब मुझे खबर मिली कि बुंदेलखंड के छतरपुर जिले के बिजावर के पास जो देवपुर बक्सोहा गांव है, वहाँ के एक दलित किसान जिनका नाम अहिरवार जी हैं, जो दयाराम अहिरवार जी हैं, उनकी खाद के लिए लाइन में लगे लगे मृत्यु।
भाई अरुणोदय परमार जी, जो कि राहुल जी के साथ 1800 किलोमीटर पैदल चलने के बाद बुंदेलखंड में जो किसानों का दर्द है, जो बुंदेलखंड के किसान लगातार आत्महत्या कर रहे हैं और जिन पे शासन प्रशासन और यहाँ के लीडरशिप या यहाँ के जनप्रतिनिधि या यूँ कहें कि मध्य प्रदेश की सरकार बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है, उस आवाज़ को उठाने के लिए आज इस प्रेस वार्ता के माध्यम से हम लोगों ने एक शुरुआत का संकल्प लिया है।